Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हम NIFTY 50 के बारे में कि किस तरीके से आप प्लानिंग कर सकते हो आने वाले वीक के लिए, मार्केट हमें क्या करके दिखा सकता है। इसमें हम बहुत ही शॉर्ट सिंपल रखेंगे कि मार्केट में आज हुआ क्या एंड छोटा मोटा आगे क्या हो सकता है market on a five minute time frame. तो भैया मैंने आप लोगों को कल कुछ चीज़ बताई थी, मार्केट ने वैसा परफॉर्म किया। अगर आपने वीडियो देखी होती तो आपका पैसा ज़रूर बनता। यहाँ पर हम जाएंगे टेलीग्राम पर और देखेंगे कि आज हमने आपको क्या, आज हमने आपको कोई ट्रेड नहीं दिया, कोई स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी नहीं दी। यहाँ पर हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट देख सकते हो आप, आज के दिन कुछ प्रॉफिट बना है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बना है। ठीक है, हमने कल की वीडियो में भी बात की थी मार्केट नीचे गिरेगा, सुबह भी बताया था मार्केट नीचे गिरेगा, मार्केट ने वैसा ही किया भी। अब यहाँ पर हम जाएंगे, आपका काम क्या है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन कर लो टेलीग्राम, सो that आप भी वहाँ से कुछ ना कुछ बेनिफिट उठा पाओ। अब देखो मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट ने क्या किया आज, किस तरीके से ट्रैप किया और किस तरीके से टारगेट दिए। यहाँ पर आपको कुछ सिखाने वाला हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने आपको बोला था कि एक ट्रेंड लाइन जा रही है, अगर हमारा मार्केट इधर कहीं ओपन होता है, सपोर्ट लेके ऊपर निकलेगा, इन लेवल्स के ऊपर हम कॉल साइड में जाएंगे, जो कि मार्केट ने ऐसा नहीं किया। दूसरा था हमारा कि मार्केट इस अगर यहाँ कहीं पे ओपन होता है फ्लैट तो इसको तोड़ दे और उसके बाद ये इंपॉर्टेंट लेवल तोड़ दे, देन हम पुट साइड में जाएंगे। तीसरा था अगर अगर नीचे आ रहा है तो ऊपर रिटेस्ट करेगा, उसके बाद हम नीचे जाएंगे। ठीक है, मार्केट ने क्या किया, गैप डाउन ओपनिंग हुई, मार्केट ने रिटेस्ट किया लेवल्स और मार्केट फॉल कर गया। ठीक है, यहाँ पर मार्केट ने फंसाए कॉल वालों को। ठीक है, उसके बाद मार्केट नीचे गिरा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद मार्केट फुल ऑन साइडवेज, कोई मार्केट ने टारगेट नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, बस लोगों को ट्रैप करता रहा और लोगों ने ओवर ट्रेड कर करके आज बढ़िया लॉस किया होगा। अब एक और चीज़ आपको समझाऊंगा मैं, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है आगे आने वाले दिनों के लिए। जब भी मार्केट, ठीक है, कुछ इस तरीके से बंद हो, बताता हूँ मैं, एक सेकंड दे दो मुझे। ओपन यहाँ हो रहा है, टेलो बना रहा है, क्लोजिंग यहाँ पे, यानी कि ओपन ऊपर है, क्लोजिंग नीचे, यानी कि एक ट्रेंडी मूव ऐसा ऐसा। ठीक है, तो उसके बाद क्या होता है मार्केट में वो देखो। उसके बाद ये भी देख सकते हो आप, ट्रेंडी मूव, क्लोजिंग ऊपर ही करा है अच्छी खासे लेवल पर। यहाँ पर देखो मार्केट ने क्या किया था, ये क्लोज है, ये लो है, मार्केट मार्केट ने क्या किया, ओपन होता है मार्केट, उसके बाद नीचे आता है, सपोर्ट लेता है, पीछे चला जाता है। ठीक है, यहाँ पर कॉल को ट्रैप किया, पुट वालों को ट्रैप किया और मार्केट अपसाइड निकल गया। सेम चीज़ यहाँ पे देखो, ये लो था हमारा, ठीक है, मार्केट यहाँ पे खोला, ऊपर गया, फॉल कर गया, यहाँ पर भी कॉल को ट्रैप कर दिया इसने। ठीक है, तो ये चीज़ आपको देख के रखनी पड़ेगी। ऐसे काफ़ी सारे आपको एग्जाम्पल और दिख जाएंगे। एक सेकंड दो मुझे, मैं देखता हूँ अगर मिलते हैं तो।
चलो आगे देखते हैं और एग्जांपल थोड़े से, वेट अ मिनट। देखो यहाँ पर क्या होता है, एक सेकंड दो, ये मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, यहाँ पर क्लोजिंग हुई, ठीक है। मार्केट थोड़ा साइडवेज हुआ, यहाँ पर पुट वालों को लिया, इनको निकाला, यहाँ कॉल वालों को लिया, इनको निकाला और मार्केट ने फॉल कर दिया, ठीक है, पुट साइड में। समझे समझे कुछ समझ आ रहा है कुछ? मार्केट ऊपर गया, फॉल कर दिया। ये दिन ट्रेंडी था, आप देख सकते हो, ओके। और देखो यहाँ पर भी हमें कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है, ओपनिंग यहाँ पर है, क्लोजिंग यहाँ पर, इतना ट्रेंडी नहीं है, लेकिन यहाँ पर भी लोगों को फंसा के मार्केट ऊपर की तरफ गया है। तो आपको ऐसे दिनों में थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि ओके ऐसा भी हो सकता है, जिसके लिए आप रेडी रहें कि मार्केट एक तरफ वालों को ट्रैप करके फिर निकलता है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा अपने दिमाग में डाल के रखें। चलिए इतना काफ़ी था बताने के लिए, आगे ऐसा कुछ हो तो ज़रूर ध्यान में रखना। अब आ जाते हैं मार्केट पे। तो देखो मार्केट ने कुछ खास आज मोमेंटम की दिया नहीं है, ठीक है, पहली चीज़ तो ये बता दूं। दूसरा हमारे लिए इम्पोर्टेंट लेवल्स अब क्या हो गए हैं वो एक बार देख लेते हैं। चलिए वेट अ सेकेंड। तो मार्केट की क्लोजिंग आई है बाईस हज़ार तेईस के आसपास, ठीक है। बाईस हज़ार के लेवल को होल्ड करा है थोड़ा, ये एक अच्छी बात है। लेट्स सी मंडे को होल्ड करता है या नहीं करता है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट है इक्कीस हज़ार नौ सौ बीस, नौ सौ के लेवल, जो कि हमारे ये डाउन साइड के लेवल हैं, और हमारे लिए इम्पोर्टेंट है ये वाला लेवल, यानी कि बाईस हज़ार एक सौ बीस जो हमारा आज का आज का हाई है। इस एरिया में आप नहीं काम करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। जब ये एरिया निकल जाए उसके बाद काम करो, ठीक है। जिस भी डायरेक्शन में अगर हम अपसाइड निकलते हैं तो अपसाइड के टारगेट भी हम देखेंगे, अगर डाउन साइड निकलते हैं तो हमें बड़े टारगेट मिल सकते हैं, लेकिन इस एरिया में आपको काम नहीं करना है। और जब भी मार्केट इन एरियाज़ को निकालेगा उस टाइम पर देखो मार्केट में वॉल्यूम कैसा चल रहा है, और कुछ भी एक पैटर्न के साथ, यानी कि जो फॉल करे तब मत घुसो, थोड़ा वेट करो, एक पुल बैक आने दो, उसके बाद एंट्री करो तो आपका ज़्यादा बढ़िया रहेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो ऐसा ही कुछ हम देखेंगे कल की वीडियो में। डिस्कशन, डिस्कशन में लाएंगे थोड़ा वीकली व्यू, डेली व्यू और कुछ स्टॉक्स वगैरह, सो that आप भी कुछ सीख पाएँ, समझ पाएँ। तो आपका काम क्या है? आपका काम है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम को ज्वाइन करना, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच. मिलते हैं BankNifty के वीडियो में।